हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? I hope कि बहुत अच्छे होंगे। तो इस video में हम कक्षा 10 का प्रश्नावली 15.1 का क्वेश्चन नंबर 19 और 20 को सॉल्व करेंगे। तो देखिए क्वेश्चन नंबर 19 में हमसे क्या कहा गया है, एक बच्चे के पास ऐसा पासा है जिसके फलकों पर निम्नलिखित अक्षर अंकित हैं। इस पासे को एक बार फेंका जाता है, इसकी क्या प्रायिकता है कि फर्स्ट पार्ट में पूछा है कि ए प्राप्त हो और सेकंड पार्ट में पूछा है कि डी प्राप्त हो। तो देखिए इसका सॉल्यूशन कैसे करेंगे हम। सबसे पहले क्वेश्चन को ध्यान से समझिए। हमें क्वेश्चन में एक ऐसा पासा दिया गया है जिसके फलकों पर, यानी कि फलक का मतलब है साइड्स, तो उसके फलकों पर नंबर के बदले में अक्षर अंकित हैं। यानी कि आपने पासा देखा होगा जिससे हम लूडो खेलते हैं, तो जनरली हमारा पासा जो होता है उस पर अंक लिखे होते हैं, यानी कि नंबर्स लिखे होते हैं एक से लेकर छः तक। लेकिन इस क्वेश्चन में जो पासा है उसके जो फलक हैं यानी कि साइड्स, उन पर अक्षर लिखे गए हैं। ठीक है, जैसे कि पहला जो फलक है यानी कि साइड जो है उस पर ए लिखा गया है, इसके बाद दूसरा जो फलक है उस पर बी लिखा गया है, फिर तीसरे पे सी लिखा गया है, इसके बाद चौथे पे डी और फिर पांचवे पे ई और लास्ट जो छठा फलक है इस पर दोबारा से ए लिखा गया है। यानी कि दो साइड्स ऐसे हैं जिन पर ए लिखा गया है। ठीक है, तो अब हमें इसमें करना क्या है कि हमें कहा गया है कि जो पासा है उसको एक बार फेंका जाता है। तो फर्स्ट पार्ट में हमसे ये पूछा है कि पासे पर ए प्राप्त हो, इसकी प्रायिकता क्या होगी। तो चलिए सबसे पहले फर्स्ट पार्ट को करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर हम अपने सॉल्यूशन में कुल परिणाम लिखेंगे। तो कुल परिणाम क्या हो सकते हैं? कुल परिणाम ये सारे होंगे। तो यहाँ पर लिख लेते हैं इस तरह से करली ब्रैकेट में हमारा कुल परिणाम में ए हो जाएगा, फिर बी, इसके बाद सी, डी, ई और दोबारा से ए। तो इस तरह से हमने ये कुल परिणाम लिख लिया। अब हम करेंगे फर्स्ट पार्ट को। तो फर्स्ट पार्ट में हमसे पूछा है कि ए प्राप्त हो, इसकी प्रायिकता क्या होगी। तो यहाँ पर लिखेंगे प्रायिकता किसकी बतानी है हमें, ए प्राप्त होने की। तो यहाँ पर ब्रैकेट में लिखेंगे प्रायिकता ए प्राप्त हो, इसकी हमें बतानी है। तो देखिए जब हम पासे को फेंकेंगे एक बार तो उस पर ए आने की प्रायिकता क्या हो जाएगी। तो इसके लिए सबसे पहले हम ऊपर अनुकूल परिणाम लिखते हैं और बटे में कुल परिणाम। तो अनुकूल परिणाम हमारा कितना हो जाएगा, देखिए हमारा जो है ए दो बार है, तो इसीलिए अनुकूल परिणाम हमारा दो हो जाएगा। ठीक है, और बटे में हम लिखते हैं कुल परिणाम। तो कुल कितने परिणाम हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, तो इसीलिए नीचे आ जाएगा छः। ठीक है, अब ये दोनों दो के पहाड़े से कटेंगे, दो एकम दो, दो तिया छः, यानी कि एक बटे तीन ये हमारी प्रायिकता है ए प्राप्त होने की। ठीक है, यानी कि पासे को हम जब एक बार फेंकेंगे तो उस पर ए प्राप्त होगा, उसकी प्रायिकता एक बटे तीन हो जाएगी। ठीक है, अब करते हैं सेकंड पार्ट को। तो सेकंड पार्ट में पूछा है कि डी प्राप्त हो, यानी कि जब हमने एक बार पासे को फेंका तो उस पर डी प्राप्त होने की प्रायिकता अब हमसे पूछा है। तो यहाँ पर बताएंगे हम प्रायिकता, इस बार हमें बताना है डी प्राप्त होने की, तो इसीलिए ब्रैकेट में इस बार लिखेंगे डी प्राप्त हो। तो देखिए डी हमारा कितना है, हमारा डी जो है सिर्फ एक ही है, इसीलिए अनुकूल परिणाम एक हो जाएगा और बटे में लिखेंगे कुल परिणाम, तो कुल परिणाम हमारा छः हो जाएगा। यानी कि डी प्राप्त होने की जो प्रायिकता है वो हमारा एक बटे छः है। ठीक है, तो इस तरह से क्वेश्चन नंबर 19 का सॉल्यूशन कंप्लीट हो गया। अब चलिए क्वेश्चन नंबर 20 को करते हैं। तो देखिए क्वेश्चन नंबर 20 में हमसे क्या कहा गया है, मान लीजिए आप एक पासे को आकृति में दर्शाए आयताकार क्षेत्र में यादृच्छिक रूप से गिराते हैं, इसकी क्या प्रायिकता है कि वह पासा एक मीटर व्यास वाले वृत्त के अंदर गिरेगा। तो देखिए इसका सॉल्यूशन कैसे करेंगे हम, हमें इस क्वेश्चन के लिए कुछ इस तरह की एक आकृति दी गई है। तो हमसे क्वेश्चन में ये कहा गया है कि हमने एक पासे को, ये जो हमारा आकृति है ये सबसे पहले एक आयत के आकार का है, तो हमने जब एक पासे को इस आयताकार के अंदर जब गिराया, यानी कि इस आयत के अंदर जब एक पासे को गिराया, तो वो पासा हमारा इस वृत्त के अंदर गिरेगा, इसकी प्रायिकता क्या होगी। ठीक है, तो देखिए कैसे बताएंगे हम इसकी प्रायिकता। I hope आपको क्वेश्चन अच्छे समझ में आ गया है। क्वेश्चन में हमें ये बताना है कि जब हमने एक पासे को इस आयत के अंदर गिराया तो वो पासा इस वृत्त के अंदर गिरेगा, इसकी प्रायिकता क्या होगी। तो इसके लिए सबसे पहले हम जो ये हमारा आयत है इसका क्षेत्रफल निकालेंगे। तो यहाँ पर अपने सॉल्यूशन में लिखेंगे हम आयत का क्षेत्रफल। तो देखिए आयत का क्षेत्रफल निकालने का सूत्र क्या होता है, ये होता है हमारा लंबाई गुना चौड़ाई। तो हमें इस आयत की लंबाई तीन मीटर दिया हुआ है और चौड़ाई दो मीटर, तो इसीलिए ये हो जाएगा तीन गुणा दो यानी कि छः मीटर स्क्वायर। ये हमारा इस आयत का क्षेत्रफल आ गया। अब इसी तरह से जो हमारा ये वृत्त है इसका भी क्षेत्रफल निकालेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर लिखेंगे हम वृत्त का क्षेत्रफल। तो वृत्त का क्षेत्रफल निकालने का क्या सूत्र होता है, ये होता है हमारा पाई आर स्क्वायर।
तो देखिए पाई को हम एज इट इज़ रहने देंगे, क्योंकि अगर आपको अपना आंसर बुक के आंसर से मैच करना है तो इसीलिए पाई को एज इट इज़ लिखा रहने देंगे, इसका मान नहीं रखेंगे, क्योंकि हमारा बुक में जो आंसर है उसमें भी पाई में आंसर है, तो इसीलिए पाई को एज इट इज़ रख रहे हैं हम। और यहाँ पर आर है तो आर का मतलब है रेडियस यानी कि त्रिज्या। तो देखिए इस वृत्त का हमें व्यास कहा गया है क्वेश्चन में कि एक मीटर है, तो व्यास ये पूरा होता है, तो व्यास जो होता है वो हमारा त्रिज्या का दुगना होता है और त्रिज्या व्यास की आधी होती है। तो अगर व्यास एक मीटर है तो त्रिज्या आधी हो जाएगी, यानी कि एक बटे दो हो जाएगी त्रिज्या। तो आर की जगह पे एक बटे दो लिखा और ये स्क्वायर है तो स्क्वायर लगा देंगे। अब देखिए ये हमारा पाई एक का स्क्वायर करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा एक बटे में दो का स्क्वायर करेंगे तो चार। तो यहाँ से ये हो जाएगा पाई का एक में गुणा पाई बटे में क्या है चार, तो पाई बटे चार ये हमारा इस वृत्त का क्षेत्रफल हो गया। अब हमसे प्रायिकता पूछा है तो अब हम प्रायिकता यहाँ पर बताएंगे। प्रायिकता हमें किसका बताना है कि जब हमने पासे को इस आयत के अंदर छोड़ा यानी इस आयत के अंदर डाला तो वो पासा इस वृत्त के अंदर जाके गिरेगा, इसकी प्रायिकता हमें बताना है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे प्रायिकता यानी probability, जिसकी प्रायिकता बतानी है उसको ब्रैकेट के अंदर लिखेंगे। तो हमें प्रायिकता बताना है कि पासा इस वृत्त के अंदर गिरेगा, तो यहाँ पर लिखेंगे ब्रैकेट में पासा वृत्त के अंदर गिरेगा, इसी की प्रायिकता हमें बताना है, तो इसलिए इसको हम ब्रैकेट के अंदर लिखेंगे। अब देखिए कैसे हम इसकी प्रायिकता बताएंगे। जब हमें प्रायिकता बताना होता है तो अनुकूल परिणाम ऊपर लिखते हैं और बटे में कुल परिणाम। तो देखिए इसमें हमारा अनुकूल परिणाम क्या हो जाएगा, हमें क्या चाहिए कि पासा हमारा इस वृत्त के अंदर गिरेगा, तो इसीलिए हम क्या करेंगे कि अनुकूल परिणाम ये वृत्त का क्षेत्रफल लेंगे, ठीक है, क्योंकि हमें इस वृत्त के अंदर पासा गिरेगा इसकी प्रायिकता बताना है, तो इसीलिए जो ये वृत्त का क्षेत्रफल हो जाएगा ये हमारा अनुकूल परिणाम हो जाएगा। तो वृत्त का क्षेत्रफल पाई बटे चार है, इसीलिए अनुकूल परिणाम की जगह पर पाई बटे चार लिखेंगे और बटे में हम क्या लिखते हैं, कुल परिणाम। तो देखिए कुल परिणाम क्या हो जाएगा, हम जो है पासे को इस आयत के अंदर डाल रहे हैं, तो इसीलिए हमारा ये आयत का क्षेत्रफल कुल परिणाम हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि जब हम पासे को छोड़ेंगे तो वो हमारा इस आयत के अंदर ही गिरेगा, तो इसीलिए हमारा कुल परिणाम आयत का क्षेत्रफल हो जाएगा। तो आयत का क्षेत्रफल 6 मीटर स्क्वायर है, तो इसीलिए यहाँ पर 6 लिख देंगे। अब देखिए 6 के नीचे कुछ नहीं है तो हम 1 मानते हैं। अब इसको कैसे सॉल्व करते हैं ये आपको आता होगा।
पाई बटे चार यानी ऊपर वाला जो है उसको एज it is लिखते हैं। ये जब हमारा ऊपर जाता है तो गुणा हो जाता है और ये नीचे वाला ऊपर एक चला जाएगा और ऊपर वाला जो छः है वो हमारा नीचे आ जाएगा। तो पाई का एक में गुणा करेंगे तो पाई आएगा और चार छः का गुणा करेंगे तो चार छः चौबीस, यानी कि पाई बटे चौबीस यही हमारा प्रायिकता है कि जो पासा है वो इस वृत्त के अंदर गिरेगा, यानी कि पासा वृत्त के अंदर गिरेगा, इसकी प्रायिकता पाई बटे चौबीस हो जाएगी। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर बीस का। तो इस तरह से क्वेश्चन नंबर उन्नीस और बीस का सॉल्यूशन कंप्लीट हुआ। I hope आपको अच्छे समझ में आ गया है। तो अगर आपको video अच्छा लगा है तो video को लाइक ज़रूर कर देना और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर देना। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और साइड में जो बेल आइकन आता है उस पर ऑल पे क्लिक कर लेना ताकि नेक्स्ट video जैसी अपलोड की जाए उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। मिलते हैं फिर नेक्स्ट video में नेक्स्ट क्वेश्चंस के साथ। धन्यवाद।